नमस्कार, मैं हिमांशी कुमार, आप देख रहे हैं Janta Junction. नीतीश कुमार पांच साल के बाद फिर से जनता दरबार लगाने की शुरुआत कर चुके हैं, जहां हर सोमवार को नीतीश कुमार ऑफिस में मौजूद होते हैं। वहां पर राज्य भर से लोग अपनी शिकायत को लेकर आते हैं और नीतीश कुमार उनके जो शिकायतें हैं उसको निवारण करने की कोशिश करते हैं। और इसी तर्ज पर बीजेपी ने सहयोग कार्यक्रम की शुरुआत की, जहां नीतीश कुमार सप्ताह में एक दिन लोगों की समस्या सुनते हैं। वहीं बीजेपी ने बाकायदा सहयोग कार्यक्रम के तहत ये नियम कर लगा दिया है कि सोमवार से लेकर शनिवार तक बीजेपी के जो मंत्री हैं वहां मौजूद रहेंगे। कुल सोलह मंत्री को इस काम पर लगा दिया गया है और सबका रूटीन बांध दिया गया है कि किस किस दिन कौन कौन से मंत्री वहां मौजूद होंगे।
हमारी बच्ची पटना में अकेली रहती है और जॉब भी करती थी, परंतु अभी जॉब छूट गया है और इस बीच उसकी तबीयत जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। हनुमान ऐप के माध्यम से उसे जानकारी मिली और हमारे आने तक, यानी कि ऑपरेशन तक सारा देख रेख हनुमान ऐप के थ्रू हुआ। धन्यवाद हनुमान।
बीजेपी ने कहीं ना कहीं JDU को सीख देने के लिए या बताने के लिए कि बीजेपी भी वाकई में जनता की समस्याओं को लेकर काफी जागरूक है, संवेदनशील है और वो भी बिहार की जनता की शिकायतों का निवारण कर रहा है। और अब JDU ने एक और नया चाल चल दिया है, या कह सकते हैं कि ये बताने की कोशिश की जा रही है कि JDU बीजेपी से ज्यादा लोगों के हितैषी है। और ये ही आज की सबसे बड़ी खबर है। आपको बता दें कि अब तक सिर्फ नीतीश कुमार दो हज़ार पाँच से दो हज़ार सोलह तक जनता, जनता दरबार लगाते आए थे। उसके बाद पांच साल के लिए बंद हो गया था, फिर से इस साल जुलाई महीने से शुरुआत हो गया है। आपको बता दें कि नीतीश कुमार ने दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव में जन, जनता दरबार को फिर से शुरुआत करने की बात की थी। तो अब सिर्फ मुख्यमंत्री नीतीश कुमार नहीं, इसमें एक चीज और ऐड हो गया है। अब जो भी JDU के मंत्री हैं वो भी जनता दरबार लगाएंगे और सोमवार से लेकर शनिवार तक जितने भी JDU के मंत्री हैं, सहयोग कार्यक्रम की तरह जो बीजेपी का कार्यक्रम है उसी तरीके से तमाम मंत्रियों को रूटीन दे दिया जाएगा कि कौन-कौन से दिन कौन-कौन से मंत्री उस जनता दरबार में मौजूद होंगे और उन्हें सोमवार से शनिवार तक मौजूद रहना होगा, जहां वो राज्य के जो जनता है उनके शिकायतों को सुनेंगे और निवारण करने की कोशिश करेंगे। हालांकि विपक्षियों का आरोप है कि ये सब कुछ ढकोसला है, जो एनडीए सरकार है वो लोगों को गुमराह कर रही है। विपक्षियों का कहना है कि जिन लोगों को अलग-अलग जिलों से बुलाया जाता है, जो जिला पदाधिकारी उनको अलग-अलग जिलों से लेकर पटना आते हैं, ये सब कुछ सरकारी खर्च पर हो रहा है, तो आखिर फिर ये ढकोसला क्यों किया जा रहा है? अगर जिला पदाधिकारी चाहें तो वहीं जिला में ही उन लोगों के समस्या का निवारण कर दिया जाए, लेकिन ये सब कुछ ये एक छवि बनाने के लिए नीतीश कुमार कर रहे हैं, क्योंकि JDU अब तीसरे नंबर की पार्टी हो चुकी है, इसलिए एक बार फिर से वो छवि बनाना चाहते हैं और मीडिया में बने रहना चाहते हैं, क्योंकि पदाधिकारी उन्हीं लोगों को पटना लाते हैं जो बहुत बड़ा मुद्दा नहीं हो, क्योंकि कई लोग ऐसे लोग जो है जनता दरबार के बाहर ये गुहार लगाते रह जाते हैं कि नीतीश कुमार उनकी भी बात सुन लें, लेकिन उनको कार्यालय में प्रवेश करने को नहीं मिलता है। खैर, इस खबर में मुख्य बात यही थी कि अब जहां नीतीश कुमार सप्ताह में एक दिन जनता दरबार लगा रहे थे, वहीं अब JDU के तमाम मंत्री सोमवार से लेकर शनिवार तक जनता दरबार लगाएंगे और बिहार के लोग वहां जाकर अपनी समस्या को बताएंगे और वो समस्या का निपटारा करने की कोशिश करेंगे। आप देखते रहें जनता जंक्शन, आपको बिहार की तमाम छोटी बड़ी खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।